Hello everyone and once again welcome to TheTechnicalSoul. मैं Rahul Sharma Technical Soul में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज का जो हमारा वीडियो है वो है Google Maps के ऊपर। Google Maps, हालांकि सबको लग रहा होगा कि Google Maps पे क्या वीडियो है, बट वो वीडियो है आपको Google Maps अपनी गाड़ी में कैसे यूज़ करना है। आजकल की गाड़ियाँ जो आ रही हैं उनमें प्री बिल्ड मैप्स आ रहे हैं, बट उसमें आप प्री बिल्ड मैप्स में आपको ट्रैफिक जैम एंड ऑल ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है। वो इन्फॉर्मेशन मिल पाती है Google Maps के थ्रू। तो हमें Google Maps गाड़ी में कैसे यूज़ करना है ये आज का वीडियो है। और जो गाड़ियां हैं वो आप i20, Venue, i10 Nios, Creta, Alcazar, इन गाड़ियों में आप सेम तरीके से Google Maps use कर सकते हैं अपने आईफोन के थ्रू। आज का जो वीडियो रहेगा वो रहेगा Apple CarPlay iPhone के थ्रू कैसे Google Maps use करना है अपनी गाड़ी में। तो मेरे पास i20 car है और आ, मैं इस आ, गाड़ी में आपको Google Maps use करके दिखाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। ओके, सो अब आपको अपनी गाड़ी में Google Maps चलाने के लिए क्या करना है, आपको चाहिए दो चीज़ें। पहले चाहिए आपको एप्पल आईफोन एंड दूसरा उसकी केबल। सो, अब आप यहाँ पे देखिए नीचे आपको अपनी गाड़ी में दो चार्जिंग सॉकेट मिलेंगे, मतलब दो सॉकेट मिलेंगे। एक होगा फास्ट चार्जिंग के लिए, एक होगा यूएसबी पोर्ट। ठीक है, तो हमको क्या करना है, हमको केबल यूएसबी पोर्ट में लगानी है। केबल लगाने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए ऊपर लिखा आ गया है आपका, यहाँ पे फ़ोन कनेक्ट हो गया है Apple Car Play. सो यहाँ पे आपने ये क्लिक किया तो ये यहाँ पे आपकी सारी चीज़ें, settings, WhatsApp, Amazon, Google Maps की सारी चीज़ें आ गई हैं। अब आपको एक क्या करना है, आप ये मेरे फ़ोन में देखिए, मैंने Google Maps यहाँ डाउनलोड कर रखा है। मैंने इसको ओपन किया और यहाँ पे डेस्टिनेशन डाल रहा हूँ, जय, मैं भी जयपुर में हूँ, Jaipur international airport. Okay, so यहाँ से मैंने इसको स्टार्ट किया। Okay, and See this, यहाँ पे ये Google Maps start हो चुका है।
Head northwest on Mahavir Marg, Shipra Path.
एंड जैसे जैसे आप ड्राइव करेंगे वैसे वैसे जो है आप, आ, आपको ये रास्ता बताता जाएगा। And there is also option that more routes का ऑप्शन है या नहीं है। जैसे आप यहाँ पे, यहाँ पे एक ऑप्शन अवेलेबल है, आप यहाँ पे क्लिक करके अपना रूट चेंज कर सकते हैं इफ़ you want to. ये बेस्ट रूट दिखाता है, फास्टेस्ट रूट दिखाता है अपने आप ही। इसके अलावा अगर आपको चेंज करना है तो आप वो चेंज कर सकते हैं। Otherwise there is option for message reading also, there are some messages that you can read. And also if you want to play music you can go to Amazon Music and Google Maps के साथ साथ आप म्यूज़िक चला सकते हैं। There also a calendar for if you have any event और समथिंग। और उसमें जो व्हाट्सएप है वो आपके मैसेजेस ऐसे शो नहीं करता है, वो मैसेजेस आपको जो सिर्फ रीड करेगा, मैसेज रीड करेगा। So I I really don't think इसका कोई नीड uh, है। बहुत लोगों ने मुझसे एक चीज़ पूछी थी दैट कि Google Maps तो आ, मैंने बता दिया, बट बहुत लोग मुझसे पूछे दैट यूट्यूब गाड़ी में कैसे चलता है, बट तो आ, मैं बताना चाहूँगा आप यूट्यूब नहीं चला सकते। लाइक इफ़ यू हैव, आपने अगर बाहर से आ, अपना टच स्क्रीन डिस्प्ले लगवाया है and there are multiple options and all, अगर उसमें कुछ थर्ड पार्टी से कुछ होता हो तो I really don't know about that, but Apple CarPlay और Android Auto के थ्रू आप अपनी गाड़ी में यूट्यूब नहीं चला सकते। हाँ, but there are multiple things that you can do. आप अपने Google Maps, that is more important thing जो आप चला सकते हैं और जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। लाइक आजकल ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है तो that will be really really helpful for everyone. So और अगर ये बात हुई आईफोन की, if you have Android phone तो आपको क्या करना है, आपको कुछ भी नहीं, सेम प्रोसीजर है, आपको सेम उसी यूएसबी पोर्ट में अपनी केबल लगानी है, एंड्रॉयड फ़ोन को कनेक्ट करना है। एंड जहाँ पे आपने देखा था कि यहाँ जहाँ पे इस तरफ Apple Car Play लिखा आ रहा था वहाँ पे Android Auto लिखा आ जाएगा। Then you have to press Android Auto and same आप अपने फ़ोन से गूगल नेविगेट करके सारी चीज़ें कर सकते हैं। And one more thing that आप ये देख रहे होंगे yellow line that shows that there is a bit traffic, हल्का फुल्का ट्रैफिक है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ दिख रही होंगी। अदरवाइज जो ब्लू लाइन है वहाँ पे कोई भी ट्रैफिक आपको नहीं दिख रहा होगा। Google Maps जो है आप i20, i10, Venue, Creta, Alcazar में चला सकते हैं। अब आप ये देख रहे होंगे, देखिए यहाँ पे आपको रेड पूरा ये दिख रहा है, दैट मीन्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। सो, इसीलिए आपको ये पूरा रेड जोन दिख रहा है, यहाँ पे येलो दिख रहा है, यहाँ पे ट्रैफिक थोड़ा सा कम है, ब्लू में ट्रैफिक नहीं है। सो, ये सारी चीज़ें आपको सिर्फ Google Maps के थ्रू मिलती हैं। गाड़ी में जो प्री बिल्ट मैप्स है उसमें ये सारी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है। और उसमें एक चीज़ ये भी होती है कि आपको जो बड़े बड़े लोकेशंस हैं, like if you want to go some other place, like you want to go to Jaipur और जोधपुर और बीकानेर, तो वहाँ पे आप लोकेशन डालेंगे, then you you can reach your destination. But उस डेस्टिनेशन के बीच में कितना ट्रैफिक है, कितनी चीज़ें नहीं हैं, ये सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन सिर्फ Google Maps के थ्रू ही मिल पाएगी। तो ये हमारा आज का एक छोटा सा वीडियो था, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता था मैं आप लोगों को। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर कोई टॉपिक है जिस पे आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। I will personally reply to all of the comments, and um, till then keep liking to the Technical Soul, keep supporting. Thank you so much.